तेरे को कहां पर आना होता है दूप में बाहर जाना है बस जार कल एक पैकेट आए यह लड़की पूरे घर में इधर तो इधर डोलती रहती है तो भाई सुबह सुबह जिल्द जिल्दी ब्रिक्फस कर रहे है साथ से पहले तो थार को बाहर निकालता है क्योंकि आज अपन ल लगी रहती है ना तो पहले उसको निकालो फिर दूसरी निकालो यह पैरलल पार्किंग होनी चाहिती यार वे वर्टिकल में दिक्कत होता है तो टायर हम ने कल इसमें चेंज करा है ना यार सीरिसली बतलब जितनी बार मैं गाड़ी को देख रहा हूं और जादा मेरा प्या काम था ना बहुत जादा नहीं बठ हलका फुलका जो मुझे लगा था कि यार इस गाड़ी में यह चीज रहना चाहिए वो करवाने तो बेसिकली क्या क्या करवाएंगे वो तो वहां चलके आपको बताएंगे सबसे पहले इसमें डीजल लेना है क्योंकि ट्रिप से आने के अगर आपका सबकॉंशेस माइड ना अगर म्यूजिक है तो इतर ही कम करना है अब फुल टैंक लेने का एक रीजन हो रहे है कि कल हम निकल रहे है चंदिगड के लिए तो चंदिगड में अपना इस गाड़ी का नंबर आ जाएगा तो अब इस गाड़ी का नंबर क्या है व पाणद अब इस गाड़ी को मैं ने जीद पाएंगे इस में बार बार न निंटरल पर टाल रहा हूं जबकि इसमें ऑटो होल्ड है यार अउसमें ठार चलाने की इतकte नहीं है है थार में थरा में ड्राइ से न्यूट्रल पर डालना बड़ता है तॉब जाके आपना से ग क्यों डाल रहा हूं और यह देगो सारी चीजे न सारे अलर्ट मेरे वाच पे आते हैं तो इमिडिटली मेरे को पता चल जाता है तो यह बहुत साही चीजे भाई अब इस गाड़ी को मैंने अल्मोस साड़े पांच हजार किलोमेटर चला लिए दो बड़े ट्रिप्स किये बड़े ट्रिप्स बोले तो एक मुंबाई का ट्रिप अपना जो था 3200 किलोमेटर का और एक हिमाचल का ट्रिप था जहां पे हम में कलॉट गए तो एक दो चीजे न इस गाड़ी में बहुत सारी चीजे रावी दूसरा बँर इसका म्यूजिक सिस्टम पता नहीं क्यों मेरे को थार के कॉमपारत만 नहीं बिलकुल पसंद है क्योंकि अच्छा बेसन है वो थंप नहीं है तो ये दो चीज तो भाई मेरे को वकराना ओकराना बिफौर ए लीए for another trip करोलबाग एंटर होने का बेस्ट टाइम, मॉर्निंग टाइम, भीड क्यों लग रहा है, थोड़ा तो लग रहा है, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, कवर भीया को पेले ही फोन कर दिया था, के भीया दो काडिया है, तो प्लीज जगह तखना, यहां बेटाँ पार्किंग एक बड़ बड़ा चैलेंज बास, अज शॉप भी बड़ जल्दी हुल गी है, अज शॉप भी बड़ जल्दी हुल गी है, विन डिसाइड ही है, कि यह 20 पीसेज वाले लाइट है, अपने दोनों एक्सवी में, ब्लाक और वाइट दोनों में लगादेंगे, क्योंकि अपने न सबस्ताइड के अचैले है, रहें भी पाष़ भाष़ है, और प्लस बाकी धीरे-धीरे करें अभी तो यह डेसाइड के हमने बाकी भागी भाइया को सुर्फ अम्बेन लाइट ही लगवाना है, मेरे को बहुत सारा काम है, हमेरे को अचली कहां पर अम्बन लाइट लगाए कि आप गल्दीकरों कि तो में इंको तंकरों मैं तो एपना ने खु़वाना नहीं मतलब जो भी एक खुलना नुपरों इस तो अपर अपर से करना है और देमा यूजि कि आफ म्यूजिक श्टम के ले नहीं है यह उपने अपर अपर गोड़े जमने इन इंढ गार विखो नह काफी काफी कफी इंड काफी या पीके तेखंगूं हैं अरे चाय अरे चाय गढ़ गढ़ी अने रहा डिकना और देख लो नजिए और टो अब Stern कर लो तो अभी तक तक थोड़ा सा काम करेते हैं वाकिछ चाय कोड़ी का इप स्टाइब कर लो बाकिर फाने अर्टाटी का काम ह मतलब तुबह से इतनी जादा बीड़ा है अब देहोग गाड़ी आप कितनी लग अब तुबह आगे तौमने दोनु गाड़िया यह नागा अपनी तो बाहर जाके वहां के छोले बुल्चे नहीं खा रहे है अज हम जो फोले यहां पर मंगाले हा सीरिसलिड भाहर तो निकल तो अब अपनी गाड़ी का जो यह गता है न वोदो खुल गया इसी में से आगे वाले दोर से आगे वाले में से अब इसकी डैंपिंग भी हो नहीं है तो हो सकता है उससे सही हो जाए तो यह है तो यह है महींद्धरा का स्पीकर जो अभी यहां से निकला है अब यह देखो यह आइधिंक 100-500 ग्राम मतलब इससे जाधा का नहीं होगा और पीछे देखो इसमें न कहीं भी आपको कोई भी ब्रैंडिंग नहीं दिख रही होगी मतलब इतना यह देखो हलका सा यहां पे मैं फोकस करता हूँ यह बस हुआ है बस यह लिखा हुआ है यहां पे दाट सेट कहीं भी आपको कुछ ब्रैंडिंग और जो अब कॉम्पोनेंट डलवा रहे ना वह यह दलवा रहे और इसका पीछे देखो आपको दिख रहा मतलब एक्चली यह वेट है यार इसमें बहुत जादा वेट है और यह तो सिरीज टेंपो अल्टरा सिरीज हम डलवा रहे है जो अपनी गाड़ी में जेल आडियो है ना उससे यह सिरीज एक ऊपर है तो बेसिकली ना आडियो आउटपुट जो रहेगा ना इससे भाई एकदम जबरदस्त हो जाने वाला और यही रीजन है कि अपन यह चेंज कर आ स्वेटर ॉद रहे और यहां पे ना अपना यह को लगता है तो कोई वायर कट्टिंग दो 80 में एक लगा यह चार दर्वाजों पे डो अगे Politu विए पर इसी पे-उपर आप यह भी यहा पशी को आट यह तो यह 3D सरांड़ साँडर्ट देता है अब सोनिका महें। कहता तो है कि यह सूरी का अब मैं महिंद्रा की बुराई नहीं कर रहा वेकर सेम चीज ना टोयटा फॉर्चुनर में भी मैंने देखा था कि टोयटा फॉर्चुनर में भी ना ऐसी कपड़े वाले कपड़े नहीं सॉरी पेपर वाले स्पीकर से बट जो डिफरेंस होता है ना वो साउंड आउटपुट का होता है वो साउंड आउटपुट मेरे को थार में पता चल रहा है बहुत, प्सव्प जी साथ में हम इसमें करा तares, Mr.Jean पे जो पन्नी लगे थी ना, पन्नी मतलब ऐसी बन्नी, यह वाली पन्नी तो यह जो पन्नी है ना यह उतर जाएगी क्योंकि इतना ही डैंपिंग होता है कि बाहर से आवाद रोके अधर वाइस जो स्पीकर लगने के बाद जो आउट पुटाएगा ना तो वो डैंपिंग से बहुत हद तक फर्क पड़ जाता है वाइट अन ब्लाक का कॉंबिनेशन बहुत ही सुंदर लग रहा है तो यह भाइया का शॉप है ग्रांट आटो मुजिक एमपोरियम बहुत ही फुबसूरत लग रहा है मदा दोनों गाडिया साइड में लगी और अच्छली शेड में लगी तो वह सही है यार के गाडी के अंदर जो काम भी कर रहा है तो भी अच्छे चंट ऑड लियर करेंगे आपको जो प्लास्टिक पैनल की बैकसाइट पर मेमरी पांप फूप वसते ना कान में बहार खड़े रहा है आपको डैम्पिंग कर आते है यह देखो ये सिरक एक layer damping का इतना effect है आपको आवाज शायद आई होगी तो कितना जादा खोकला पंजो है उससे बहुत हत्तक कम हो जाता है और सिरक एक layer का effect है तीन layer के बाद बाहर का जो आवाज है बहुत कम हो जाता है इसमें मैंने floor पे damping अभी नहीं कराई है विकाज अभी मैं seat wheat नहीं खुलवाना चाहता बाद में एक बार फ्लोर पे डैंपिंग भी न देखेंगे अगर आवाज road noise फिर भी आ रही होगी तो seat के भी डैंपिंग करा सकते है वैसे तो इसमें highway terrain tats है मैंने tats change नहीं करा है अगर टार चेंज कराता तो definitely मैं पूरी गाड़ी के डैंपिंग कराता इंक्लूडिंग बोना, डिक्की, विक्की सब ये है हमारा थार का बंपर तो ये मैं लास्ट टाइम जब आया था ना तब मैंने कबल भी आपको बोला था कि मेरे को एक बंपर प्लीज सजेस्ट करना जो कि प्रॉपर हो आफ रोडिंग के साथ से और ये काफी ज़ादा हैवी है ये बिसी के लिए हमारे स्पीकर वायर रहेगा ये 14 गेज का वायर रहेगा तो ये अच्छा क्वालिटी है तो आब वायर देख के समझ जो भाई क्योंकि और ये स्कॉज क्या है कौन सा ब्रांट कौन सा है स्कॉष है भारू के नाम जैसा लगता है तो ये एक वायर का 5 चैनल आम है लास्ताइम फाइलाइस करगे गए दिए अपने इस्पीकर्स भी मॉरायर की लग रहे है तो इते आपका नहीं बहुतीज है न संठीज में य। जडिव सरीज य। छोड़ के इसमेर इन से पती जा Olivia अचर पुजा दूकि बारर हिच्थी एपनि ड्माय टेछी अपना। 15 लेयर य। । 10 लेयर डप्पिंगuta एक ग्यारादार रुपए गा है, मतलब यह वाला ना एक बार लगा दो तो फिर आप टेंशन फ्री, मतलब जक तक आपके वास गाड़ी है ना वाइरिंग भी कोई टेंशन नहीं होगी, यह मुरेल काम देखके गए थे, यह बारा इंचेस का वूपर है, सब वूपर, तो आपन डिफरेंट करा रहे है, एक रॉपर अंदर लगेगा बाहर लगेगा अंदर ना और इसके उपर डैंपिंग कर दो गया बजए का नहीं, पूरा पैक परोगा इसको पानी से भी और उससे भी, पीछे इसलिए तो मैंने बोले मैं लगा दे तो इसके बाद सुर इसके करा रहे हैं, इसमें टोटल अपनी 10 शीट डैंपिंग लगेगी, धाई शीट पर डोर के साब से, तो अभी सिर्फ डोर डोर पे करा रहे हैं, तो बैसे अभी रखना, इतने सारे लोगे से मिला और इतनी सारी एक सेवन अंदर, अपनी एक सेवन अंदर, एक भीया की सेवन गई और एक और सेवन अंदर यहां पर आ गई, तो बहुत सारी चीज़े आपको कंपनी से मिलती नहीं है, और बहुत सारी चीज़े जो मिलती है, वो अप्टू दो मार्क ने रहती है, स्पीकर्स मैंने आपको अल्रड़ी दिखा दिये, इसका सीट उतारना पड़ा है, क्य अधिकत होता है, यह है, इसका मीन वायर जो इसके वूफर और एम्प्लिफायर को सप्लाई देगा, अप्लिफायर के लिए लगता है यह, और यह लगेगी अपने गते में, एक बर दिखाना भाया, ऐसे आगे करके आगे, गते में आपके और एड़ी वायट लेकी फॉर्म अभी इसमें जितना भी अपना वायर से उसको टाई बेल्ट से पूरा प्रॉपरली टाई कर दे रहे, अब यह बहुत इंपर्टन चीज है, यह सेम चीज हमने थार में भी फॉलो किया था, कि सारा टाई बेल्ट से इसको टाई कर दिया था, ताकि इदो उदर वायर फैले तो यहाँ पे अपना स्विटर लग गया, यह बैक दोर है, पीचे वाला डोर है न, सेकेंड रोग है न पपु बया, पीचे गा हाँ पपू बईया, डिनर तो समझ में आता था, आज आप तर बेड भी यहीं पर लगवाओगे, पपू बईया बहुत आराम अराम से, मस तरीके से, पूरा टाइम लेके कर रहे था कि कोई गलती नहीं रहे, और बार बार परिशान ना होना पड़े, आच्छा सीट कवर नहीं उत आपके काम और अपनी गाड़ी को छोड़ दिया, मैं सच मत्तों ठाइम नहीं मिला बैडने का गाड़ी यंदर ना, कल तो लेका आए ना, कल मैं लेका आए, फिर रात को चला इए तो तो बेड़ बैट्शो काड़ी का यह वाला, यह वाला, यह यह में जोड़ा है यह तो कहीं भी सोनी की बैजिंग नहीं है मतलब इसको पीछे उलडता हूं सिंपल सा ऐसा है तो यह है जी महिंद्रा का ओईजिनल स्पीकर अब यह मेरे को चाहिए नहीं तो यह देखा यह कितना जल्दी-जल्दी इसमें छेद हो जा रहा है इसकी क्वालिटी यह पकड़ो भी यह यह है reality और इसकी क्वालिटी तो इतना पतला सा है अजीब सा ही है जीब सा ही यह बहुत अजीब और यह शैद वीडियो में अपको उतना समझमें नहीं आ रहा है जैसे नू मिला जो लाकर यह बहुत इसमें एक छोटा सा ऐसा है इसमें क्या मागनेत है इसमें क्या मज़ना रहा है और तोड़ दूख यह अब जब फोली वाले नौ यह इसोनी कहा है यह सोनी कहा है तो आप definitely इन स्पीकर्स को तो चेंज करा ही लोग हैं तभी हमने अपने स्पीकर सिस्टम अपग्रेड किया क्योंकि यार अच्छा आवाज अगर आपको लॉंग ट्रिप पे मिले ना तो भाई आपकी ट्रिप तो आदी अच्छी वहीं पे हो जाती है तो अल्मूस्ट 10.30 और अभी पपुभया स्पीकर्व और वूफर्स की सारी सेटिंग वेटिंग कर रहे हैं अभी अंदर से गाड़ी में से आवाज दुम बजने की अवाज आ रही है वाजिकल यहां बंडा रहा है यह बढ़िया मेरी वीडियो बना रहे है तो इसको हम तुड़ा चोटा भी कर सक अपने को समान बहुत लिजाना पड़ेगा यह अपना रिकावरी किट है पानी वानी तो मिलाजुला के अपने बास समान जो होगा उसके लिए भी स्पेस बनाना पड़ेगा और इसको ना दूसरे तरह से हम एक्शली प्लान कर रहे है कि इसमें एक स्प्रिंग वाला जो ल मतलब जबरदस्त आवाज थोड़ा सा लास्का वैक्यूम वैक्यूम बच रहा है तो वो बस अभी हो जा रहा है और उसके बाद फिर अपन यहां से निकलेंगे और एम्बेंट लाइट तो एक्चली बहुत ही खतरनाक लग रही है यार मतलब हर जगे ना यहां से भी हलका स लाइट आ रही है ना तो बहुत सही है और पडल नीचे भी नीचे भी लाइट है दोनों साइड पे और पीछे भी लाइट है तो पीछे अपन देखेंगे यहां पर यह देगो अभी भाया काम कर रहे है तो नीचे यहां पर भी लाइट है तो मिला जला के महींडरा को तो वह बीक्की में ताकि वो जो भी कचड़ा वचड़ा होता है ना गंदा बैग नीचे रखते हैं तो वह डिक्की में नहीं जाए वो उस नूडल मैट पर रहा और इसको साफ करना इजी हो जाए तो वह भी कराना है लदाक से पहले प्लस एक दो चीजे और जो ने प्लान कि इतना टाइम देने के लिए मेरी वैसे आप भी इतने दिट तक बैटे रहे हैं आपको मता आना चाहिए आपको एंजोई करना है अरे मेरे को तो साउंड जबर्दस ने ने मेरे को साउंड बहुत मस्क्त लगा और मेरी वैसे देखो पपु भिया थैंक यू सूमच प्या थ तो यसे करो इसका क्या कर सकते हैं तो यहे उ इसको अचा है यहां किने इसका है और से नीन किया थीयूद वालिप फ्यार है तो थोड़ा थोड़ा एकस्पेरिमेंट करते रहते हैं जबर स == तेंक यू कियो मैंने बिया और कुछ है नि मेरे पास समान दो गाड़ी की चाबी थी हाँ थार की चाबी है न ओके बया बाई गुड़नाइट बाई लोग भी न मेरे वेश चल बे तुछ एपल वाच में हेल्प कुछ नहीं कर सकती पीछे आगे पूरा जो केबं का जो फील या एकड़ूज हो गया है और मूजिक सिस्टम अफकॉस मूजिक सिस्टम आपको इंस्टागाम पर पता चल जाए इगा किसका मूजिक सिस्टम कितना आसम है भाइप सुबह से जो वेट करेते थैं न थासली बक्ष काम जिसको कहते या टाइम लगा, लेकिन हर चीज मैं ये चीज करो भया, ये चीज करो, ऐसे करो, ये कम करो, वो जादा करो, ऐसे करके मैं बहुत परिशान करता हूँ, तो कबल भया का नमबर तो मैंने अल्रेडी डाल दिया, स्क्रीन पर भी बहुत बार रिफलेक्ट हो रहा होगा, तो आप कबल भया को कॉंटाक कर सकते हो, अल्मूस्ट बारा बजगे भाई, बैटरी क्या डाउन हुई है न मेरी, आप सो सकते हो, सुबह साड़े नौ बज़े मैं घर से निकला था, घर पहुंसते पहुंसते तक बारा साड़े बारा बज़ जाएंगे, भाई साब, क्या तावर त चीजे इसमें लगी, वो मैंने आपको दिखाया, तो उसका प्राइस भी आप से शेयर कर लोगा, ताकि आपको भी अगर गाडी में अपना कुछ भी कराना है, इस टाइप का कुछ कराना है, जहां पर साउंड क्वालिटी आउटपुट चाहिए आपको, तो एस्टिमेटे नहीं कहा जाएगा ट्रक के पीछे ही चुम्मा लेगा जाके,